दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में विधानसभा चुनाव है। चुनाव के लिए सारा कार्यक्रम घोषित हो चुका है। 5 अक्टूबर को हरियाणा के अंदर हरियाणा की जनता अपने भविष्य का फैसला करेगी। 5 अक्टूबर को चुनाव होगा जिसके अंदर ये साबित हो जाएगा कि हरियाणा का अगला बादशाह कौन। उससे पहले 5 सितंबर से यानी कि परसों से हरियाणा के अंदर विधानसभा चुनाव को लेकर नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। 5 से 12 सितंबर तक नामांकन किए जाएंगे। 13 तारीख को स्क्रूटनी होगी और 16 तारीख तक विड्रॉ हो सकते हैं। पहले ये चुनाव 1 अक्टूबर को होना था। चुनाव आयोग से भारतीय जनता पार्टी और इंडियन नेशनल लोकदल के साथ साथ बिश्नोई महासभा ने अपील की थी। चुनाव आयोग ने उस अपील को देर में मान लिया और चुनाव 4 दिन डिले हो गया, 1 अक्टूबर की बजाय 5 अक्टूबर। चुनाव को लेकर के हम लगातार आपसे बातचीत करते हैं। आपको अलग अलग विधानसभाओं के बारे में, उनका इतिहास के बारे में, उनके भविष्य के बारे में, वर्तमान के बारे में सब कुछ बताते हैं। आपसे हम ये बात भी करते हैं कि कौन सी विधानसभा में क्या हो सकता है और पहले क्या हुआ, जाति, धर्म, इन तमाम बातों पर भी हम आपसे बात किया करते हैं। कौन से राजनीतिक दल कौन से विधानसभा क्षेत्र में कमज़ोर रहा, कहाँ किसकी मजबूती रही, ये भी कंटिन्यू आपसे हम बातचीत में इसको शामिल रखते हैं। कुछ ऐसे एक मुद्दे के साथ आपके बीच आज मैं हूँ, वो है गुरुग्राम विधानसभा से जुड़ा हुआ। गुरुग्राम विधानसभा जहां पर कि 15 साल से यानी कि 2009 के चुनाव के बाद से कांग्रेस को सफलता नहीं मिली। और दूसरी बात यह हुई कि पंजाबी समाज की बाहुल्य इस विधानसभा सीट पर कोई पंजाबी नेता विधायक नहीं बना। चौधरी धर्मवीर गाबा गुरुग्राम से विधायक बनते रहे हैं, 4 बार विधायक बने थे। 1982 में विधायक बने थे कांग्रेस के टिकट पर, 1991 में बने थे, 1996 में बने थे और फिर बने थे 2005 में। 4 बार धर्मवीर गाबा वहां से विधायक रहे। बड़े पंजाबी नेता थे, अब उनका देहावसान हो चुका है। दिवंगत धर्मवीर गाबा एक ऐसे नेता थे कि जो हरियाणा की राजनीति और खासकर पंजाबी राजनीति को अपने इर्द गिर्द भी घुमाते थे। धर्मवीर गाबा के बाद में ना तो कांग्रेस बनी गुरुग्राम के अंदर और ना ही गुरुग्राम के अंदर कोई पंजाबी नेता चुनाव जीता। 2005 में धर्मवीर गाबा चुनाव जीते थे, 2009 में यहाँ पर सुखबीर कटारिया चुनाव जीते इंडिपेंडेंट लड़ करके। आजकल कांग्रेस में हैं, 2 चुनाव हार चुके हैं।
2014 में यहाँ पर विधायक बने उमेश गुप्ता भाजपा के टिकट पर और 2019 में यहाँ पर विधायक बने सुधीर सिंगला, वो भी भाजपा के टिकट पर। यानी कि 2009, 2014 और 2019 इन तीनों चुनावों में कांग्रेस नहीं आई, कांग्रेस की हार की हैट्रिक बनी। और इन तीनों चुनावों में भी ही में ही किसी भी प्रमुख पार्टी ने किसी पंजाबी नेता को अपना नुमाइंदा नहीं बनाया, किसी भी प्रमुख पार्टी ने। अब आपको बताता चलूं कि आखिर ये सब चला क्या और गुरुग्राम विधानसभा की स्थिति क्या है। गुरुग्राम विधानसभा के अंदर तीन लाख से ज़्यादा वोट हैं। गुरुग्राम विधानसभा पंजाबी बाहुल्य विधानसभा मानी जाती है। यहाँ पर लगभग 40 परसेंट से ज़्यादा अकेला पंजाबी मतदाता है। इसके अलावा गुरुग्राम विधानसभा में अग्रवाल वैश्य मतदाता, ब्राह्मण मतदाता, इसके साथ साथ ओबीसी मतदाता, एससी और इसके साथ साथ यहाँ पर प्रवासी मतदाता बड़ी संख्या में है, यानी कि बाहर के प्रदेशों से आकर लोग जो यहाँ पर बसे। जो मैं आपको बता रहा था कि कांग्रेस नहीं जीती, वो स्थिति क्या रही आपको सारा बता दें। 2000 से लेकर के 2000 के चुनाव में यहाँ पर गोपीचंद गहलोत चुनाव जीते थे निर्दलीय लड़ करके, इंडियन नेशनल लोकदल के समर्थक थे। उस चुनाव में यानी कि 2000 के चुनाव में इनेलो और भाजपा का समझौता था। भाजपा के कैंडिडेट थे सीताराम सिंगला और इंडियन नेशनल लोकदल का समझौता था, तो इनेलो के कैंडिडेट कोई थे नहीं। गोपीचंद गहलोत निर्दलीय चुनाव मैदान में कूद गए थे। लोग बताते हैं कि चौधरी ओम प्रकाश चौटाला का उनको समर्थन था। गोपीचंद गहलोत चुनाव लड़े, चुनाव जीते और उनको हरियाणा विधानसभा का उपाध्यक्ष बनाया गया। 2005 के चुनाव में यहाँ पर धर्मवीर गाबा कांग्रेस के कैंडिडेट हुए। इंडियन नेशनल लोकदल से धर्मवीर गाबा थे और बीजेपी से सीताराम सिंगला थे। यहाँ चुनाव को धर्मवीर गाबा जीत गए 2005 में। 2009 के चुनाव में भी धर्मवीर गाबा कांग्रेस के कैंडिडेट थे और इधर बीजेपी से सिंगला जी थे और इंडिपेंडेंट चुनाव मैदान में सुखबीर कटारिया थे। सुखबीर कटारिया को बताते हैं राजनीतिक लोग कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा का समर्थन मिला हुआ था। सुखबीर कटारिया चुनाव जीत गए और हुड्डा सरकार में वो वजीर बने, मंत्री भी रहे, क्योंकि 2009 के समय हुड्डा साहब के पास बहुमत नहीं था। उसके बाद फिर चुनाव 2014 का आया। 2014 में कांग्रेस ने सुखबीर कटारिया को ही टिकट दिया। धर्मवीर गाबा क्योंकि हार चुके थे, उनकी तरफ इशारा नहीं गया हुड्डा साहब का और कांग्रेस ने अपना कैंडिडेट सुखबीर कटारिया को बनाया। बीजेपी से इस चुनाव में उमेश अग्रवाल मैदान में थे। उमेश अग्रवाल चुनाव जीत गए, चुनाव हार गए सुखबीर कटारिया। 2019 का चुनाव आ गया। 2019 के चुनाव में भी पंजाबी समाज ने यहाँ दावेदारी की भाजपा और कांग्रेस दोनों से। भाजपा के दावेदारी के लिए स्वामी धर्मदेव के पोस्टर बोर्ड मैंने कई स्थानों पर देखे थे। और इधर दूसरी तरफ कांग्रेस कैंडिडेट के लिए मोहित ग्रोवर ने भी, मदन लाल आज़ाद के बेटे हैं, मदन लाल आज़ाद कांग्रेस के जिलाध्यक्ष रहे थे, उन्होंने भी कोशिश की, टिकट नहीं मिला।
मोहित आज़ाद चुनाव मैदान में उतरे, congress के सुखबीर कटारिया ही थे और भारतीय जनता पार्टी से सुधीर सिंगला हुए, स्वर्गीय सीताराम सिंगला के बेटे। सुधीर सिंगला पेशे से एडवोकेट हैं। सुधीर सिंगला चुनाव जीत गए। उमेश अग्रवाल चुनाव मैदान में उतरे नहीं, चुनाव लड़े नहीं। उमेश अग्रवाल पर कुछ आरोप भी लगे, जिसके चलते उनकी राजनीति भी प्रभावित हुई। और मोहित ग्रोवर दूसरे नंबर पर चुनाव में रहे, लगभग चवालीस पैंतालीस हज़ार उन्होंने वोट लिए। इस लिहाज से मैं बता रहा हूं कि आपको 2005 के बाद से वहां पर ना कोई पंजाबी नेता चुनाव जीता और ना congress चुनाव जीती। अब 2024 में क्या? 2024 के चुनाव के लिए एक बात तो ये आ जाती है कि पंजाबी समाज अपना प्रतिनिधित्व चाहता है, इसलिए पंजाबी समाज के लोग जो हैं, पंजाबी समाज के जो झंडा बरदार हैं, वो congress और भाजपा दोनों से दावेदारी कर रहे हैं। दूसरी तरफ congress चाहती है कि अब बहुत हो गया, 15 साल का सूखा हो गया, अब गुरुग्राम में उनकी हाथ को साथ मिलना चाहिए। गुरुग्राम जीतना चाहती है congress. congress के जो यहाँ पर कैंडिडेट हो सकते हैं, बहुत सारे नाम हैं। मोहित ग्रोवर भी पिछले दिनों ज्वाइन कर चुके हैं congress और चर्चा है कि पार्टी उनको भी टिकट दे सकती है। इनके अलावा यहाँ पर पंकज डावर पहले से ही सक्रिय हैं congress के अंदर। आशीष दुआ congress के राष्ट्रीय सचिव हैं, वो भी सक्रिय हैं। लेकिन बताया जा रहा है कि दाल गलने की संभावना अगर पंजाबी समाज से है तो फिर मोहित ग्रोवर की है। इधर भारतीय जनता पार्टी से भी अब की बार सुधीर सिंगला के टिकट को खतरा है। सुधीर सिंगला का टिकट कट सकता है। दावेदारियां ब्राह्मण समाज भी कर रहा है, मुकेश शर्मा कर रहे हैं, जीएल शर्मा कर रहे हैं, ये तमाम नेता अपनी दावेदारी कर रहे हैं कि अब की बार ब्राह्मण को टिकट दिया जाए। लेकिन गुरुग्राम विधानसभा जो है वो पंजाबी और बनिया, पंजाबी और वैश्य अग्रवाल मतदाता जो हैं, इन पर ज़्यादा प्रभावित रहती है और ज़्यादातर राजनीतिक दलों ने इन्हीं नेताओं को चुनाव मैदान में उतारा। वो मैंने आपको बता दिया कि बीच में हुआ कि जब गोपीचंद गहलोत भी चुनाव एक बार जीत गए और सुखबीर कटारिया भी जीत गए, लेकिन ज़्यादातर यहाँ से पंजाबी या वैश्य अग्रवाल नेता चुनाव जीतते रहे हैं। अब पंजाबी समाज से जो दावेदारी कर रहे हैं, मैंने आपको नाम बताए, पंकज डावर हैं, आशीष दुआ हैं, और ये तो congress से हैं। जो भारतीय जनता पार्टी से दावेदारी कर रहे हैं, पिछले दिनों स्वामी धर्मदेव का नाम फिर चला एक बार। हालांकि स्वामी धर्मदेव कहते हैं कि मैं तो मनोहर लाल जी को भी और भाजपा के नेताओं को संदेश भेज चुका हूं, भाई मेरे पास बहुत काम है, अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो कृपया ना सोचें, मैं अपने धर्म कर्म के काम में ही व्यस्त हूं। और दूसरी तरफ जो पंजाबी समाज से और नेता हैं जो दावेदारी कर रहे हैं या जिनका कहीं नाम है, तो उनमें एक उद्योगपति भी हैं और कुछ नाम और भी हैं।
एक तरफ जहां पंजाबी समाज चाहता है कि उनका हक उन्हें मिलना चाहिए, दूसरी तरफ कांग्रेस की दावे सोच है कि अब 15 साल हो गए, अब की बार हाथ को साथ मिलना चाहिए। ऐसे में कांग्रेस की तरफ से जहां मोहित ग्रोवर का नाम है तो एक नाम फिर चला है राज बब्बर का। राज बब्बर ओबीसी भी हैं और पंजाबी भी हैं। तो मैं आपको बता रहा था कि कांग्रेस से जो दावेदारी कर रहे हैं खासकर पंजाबी समाज के नेता, उनमें राज बब्बर का नाम भी है, उनमें आशीष दुआ का नाम भी है, उनमें पंकज डावर का नाम भी है, और भी नाम, मोहित ग्रोवर का नाम भी है उनमें, प्राथमिकता पे मोहित ग्रोवर का नाम तो। और जो भाजपा से जो नाम चल रहे हैं, स्वामी धर्मदेव भले ही मना कर रहे हो लेकिन नाम तो उनका भी है, बोधराज सीकरी का नाम भी है और भी कुछ नाम है। अब बड़ी बात यह है कि जो एक तरफ पंजाबी समाज चाह रहा है कि उनका गुरुग्राम विधानसभा क्षेत्र जो उनकी पुरानी रही है, अब की बार पंजाबी समाज को मिले, और एक तरफ कांग्रेस पार्टी है जो कांग्रेस की सोच भी है कि अब की बार कांग्रेस यहाँ पर चुनाव जीत ले। इन सब हालात को देखते हुए अगर कांग्रेस से पंजाबी कैंडिडेट कोई चुनाव मैदान में होता है तो उस स्थिति में भारतीय जनता पार्टी क्या करने जा रही है? क्योंकि यहाँ पर आम आदमी पार्टी में उमेश अग्रवाल पहले जा चुके हैं। अगर अब गठबंधन की बात चल रही है, अगर ये गठबंधन हो जाता है आप और कांग्रेस का, तो क्या गुरुग्राम पर दावा आपका होगा या कांग्रेस का होगा? अगर कांग्रेस का होगा तो कांग्रेस क्या पंजाबी समाज को टिकट देगी? ये बहुत सारे सवाल उलझे हुए हैं और इन्हीं उलझनों के बीच को आपको हम छोड़ के जा रहे हैं आपके साथ इस सवाल के साथ में कि क्या कांग्रेस पार्टी या भारतीय जनता पार्टी कोई पार्टी अब की बार किसी पंजाबी समाज के नेता को अपना कैंडिडेट बनाएगी? अगर पंजाबी समाज का नेता कांग्रेस या आम आदमी पार्टी से आता है तो उस स्थिति में चुनाव का मुकाबला कैसा होगा? और आपको क्या लगता है कि क्या पंद्रह दशक साल का यानी कि डेढ़ दशक का पंजाबी समाज और कांग्रेस का सूखा गुरुग्राम में खत्म हो सकता है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।